दोस्तों रादे रादे कैसे वाप सभी आशा करती हूँ आप लोग ठीक होंगे खुश होंगे स्वस्त होंगे और आज है वड़ी दिवाली शामगा टाइम हो गया सुभे में अदर साफ करके आगी थी दुल के सारा कुछ करके अब 6 बजने वाले हो रहे और सुभे से ये टा सामान ने जाएगा और देखते हैं बजो जो जाएगा जैसे जैसे जाएगा करके कि जो जो ज़रूरी है वो लेके जाएगे और सच में अपराट सी ओरी जबार मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा क्योंकि हर बार तो यह उता था कि जहां जाते थे वो मकान कंप्लीट होत अच्छी तर है बस अभी मैंने बालों में को पानी सा निकला वैसे घूल सी गुसरी थी और वस मैं धाई दोई हूं यह सारा सामान जो है इधर जाने वाला है बैडो का सामान है देखती हूं मैं जो भी रहता है वो भी सारा में फटा-फट समेटती हूं तो जी यहां पे द ठाके डाल लेंगे तर दिवाली पुच जाएगी तो थोड़ा सा हो जाएगा और यह जो हमारे मिस्तरी जी है ना वही आए हुए हैं हेल्प करने के लिए इनोंने पहले ही बोल दिया था इनको इसका डड़ी कोई कि भहिया जब यह करोगे तो मतलब हमें ही बुला लेना क् किसी को बुलाते भी हैं तो उसको भी थोड़ा सा पे करना ही होता है तो यह कहने लगे कि कोई नहीं आप लब हमें बुला लेना हमें पे कर देना और रही सामान की बात आप लोग कहरते कि दी सामान बैड वगएरा उदर चेंज करना देकि करना तो सभी कुछ है अभी लेक की है वो नहीं लेंगे लेकिन वह यह कि इसारे चीज़ जो में देखेender लगता है क्योंकि मकान में काफी पैसा लग य가 है और पतानी देखिए मतलênio मैं खुद बताऊं मैं हमेशा करती हूँ इस चीज़ को कि भगतानी करते जो भी करते देखे काम लग रहा है पिछले दो महींने से तकरीबन लगाता रही काम लग रहा है और हर रोज का खर्चा है और मतलब भगवान ही कर रहा है सारा कुछ देखे रोज का खर्चा और अपने आपको हमें नहीं पता लगता कि मतलब कहां से हो जाता है कैसे हो जाता ह तो फटाफट से चली यहां से सामान उठाते हैं यह चोटा पीक अपी मंगवाया था पहले कि थोड़ा सामान लेके जाना सिर्फ एक रूम का बैड गया है जाने लग रहा है और दोनों बैड का सामान था और थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा भी था जो उसमें रख दिया गया बाकी अभी काफि सारा था मैंने का छलो पहले आज थोड़ा ले लेलिते हैं उटा लेते सामान बाकी کا बाद में उठा लेंगे तो देखें यहां पे बैड रखा गया है जो बैग वगेरा थे वो बैड के अंदर रख देते हैं सारे के सारे और फिर महां जाके इनको निकाल लिखते हैं तो यहां पर देखें काफी सारा सामान जो रखा है यह सब क्या सब जाएगा और बस फिर उधर जाके देखते हैं क्या है काम क्या हो गया है और सामान मैंने बाहर रखाई हुआ था था तो चला गया है तो चला गया भी तो पहला ही चक कर जाने लग रहा और समझ में नी आ रहा भी थी मखलो सामान जा तो रहा रखना कहा है क्या हो गया लालते निलगी इसके उपर तो रखा तो जा रहा है, इसके उपर बैया पकड़ के बैठ जाने है यह बैया पकड़ लेंगे फिर यह चुला और यह स्लेंडर लेके जाना गया हमें देखे आ गया है इदर सामान पहले भरना और फिर उतारना बड़ा टेंशन वाला काम होता है और यहां पर देखे बस सामान जो है मैं इनको रखवारी हूँ एक साइड़ी पता तो है यह अब तो खेर इतना टाइम हो गया उठाते रखते हुए पता ही लग जाता है कि कौन सा सामान कहां का है कितना है क्या है कुछ बिस्तर भी लेकि आए थे पिट्टी में से निकाल के कि जगे है तो निकाल दो और आज सामान सैट नहीं करना था बस यह था कि आज आ गया है बैड डाल देगे आज की रात यहां पे सोना था कि भई सो जाएंगे कि तोहार है खली नहीं छोड़ना चाहिए तो यहां पे देखिए बस यह लाइट का रेंज कर रहे क्योंकि अभी बिजली वगएरा का कोई भी कनेक्शन जो पहले है वो ही है उन्हीं में ही कर रहे हैं मतलब उन्हीं से इबलप वगएरा अतार लगा की काम चला रहे बाकि अभी कुछ भी फिटिंग वगएरा हुई है और हो भी जाती लेकिन यह तोहार करके अभी कोई भी नहीं आ पा रहे है कि वह आ जाए इसके लिए फिटिंग वगएरा के लिए और इनकी भी अभी छुटी की हुई है जो यह हमारे मिस्तरी जी है सारे क्योंकि तोहार है देखिए सबी का ही होता है कि साल बर का तोहार ह गयरा भी कुछ नहीं लखना था तो मैंने जाएंगा चलो रात के लेटने का हो जाएगा और यह बैड लगा दिया है तो फिर मैंने देखा मैं नहीं नहीं है तो मैंने झेह अब ब्योड़ा था आद iis यह मैश्चिंग मैश्चिंग होगा तो खेर देखी यहां पे इन्होंने बैड रख दिया है यह इसको मैं थोड़ा सा ठीक करके रख दूंगी और यह ना हमने जो श्टोर रूम का गेट थोड़ा बड़ा करवाया ना उपन करवाया तो इससे भी मतलब ऐसे लग रहा रूम की जैसे काफी बड़ा हो गया है और वोश तो मैंने कर ही दिया था आपने सुपह वाले वीडियो में देखी लिया होगा की वोश कर दिया था हमने पूरे घर को और वोश करने के बाद धोने के बाद बिल्कुल साफ सुत्रा सा ऐसा लग रहा था कि मतलब बहुत ही अच्छा तो खेर देखी जी बैड अंदर डाल दिया था और उसके बाद फिर हम लोग गए उधर नहा के मैं आगी ती उधर से ही का नहाना दोना एक साइड तो खेर अमावस थी इस दिन शाम को ही लगी थी बड़ी दिवाली को और क्या बोलते हैं तो हम लोग पहले उधर गए थे आशुवाली साइड पूजा करी पहले हमने और फिर उसके बाद इधर आ के करे ते तो पहले सब उधर ही कर रहे थे फिर भी यह मैं और आशु कर रहे हैं मैं अशु क्या सारी ही लग रहे ही यह वाले काम कुछ इस तरीके की होता है कि बच्छों को भी लगता है कि हम भी करे और पीछे की साइड देख रहे होंगे इसा हो रहा है और बस मन में थोड़ा सा ये भी है कि हाँ वई सामान रखना बड़ा बड़ा सामान रखने में इतनी दिक्कत ने आती जितना छोटा रखने में होती है उसे समेट में थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और क्योंकि अभी लकडी का जो काम है वो हम अभी नहीं करवा रहे पहल दुख तो खेर वो तो मन से निकलता ही नहीं और यहां पर देखिए जी बस अब दिये लगा दिये हैं प्यूगरेडी कुछ रह खील पता से रह गे थे वो लेने गए हैं खाना उधर ही बना दिया था शुने हलवा पूरी खीर था और सबजी थी और मिठाई थी वक्की हर साल की तरह तो हुई नहीं पूजा और मैं सही में बता हूँ पिछले जब से मैंने अपना घर छोड़ा यह पहली बार ऐसा होगा कि मैं मनलब गाओं में दिवाली पिछले साल भी गाओं में ही मनाई थी दिवाली लेकिन एक जो कह सकते हैं ना कि हां भाई अपने एक प्रोपर भाई नहीं मनाई गई एक बार भी नहीं हुआ है ऐसा कि हां मनाई गई हो क्योंकि मम्मी कह देते थे कि उधर वो अपना घर है वहां जाके दिवे जलालो वहां जाके दिवे जलालो ऐसे बोलती थी मम्मी तो फिर महीं जाना पड़ता था और क्या करते जी और फिर गाओं म तो खेर जी इस बार राम जी ने ऐसा किया है की दिवाली झो है उपने गर में मना रहे हैं और कहते हैंकि राम आगे अगे अ उपने गर में तो हमें तो यहीं लग रहा है की वाके में मनलब बगवान जो करते हैं अच्छे के लिए ही करते हैं जो दुख तकलीफ जीवन में देते हैं किसी के भी तो वो कुछ अच्छा करने के लिए देते हैं और ये चीज तो खेर मैं आप लोगों से भी कहूंगी कि अगर जीवन में थोड़ी सी दुख तकलीफ आ रहे हैं तो प्लीज घबराईए मत हलाकि मुझे कहनी नहीं चाहिए ये चीज क्योंकि मैं खुद उस चीज पे नहीं रह पाती कि दुख तकलीफ आए और हम ना घबराए लेकिन आज जब मैं यहाँ पे ही बैटके सारा कुछ देखती हूं करती हूं तो ऐसा लगता है कि नहीं हमने अपने जीवन में जो भी दुख समझ लीजे तकलीफ समझ लीजे संगर्श समझ लीजे या कुछ भी समझ लीजे औरों के मुकाबले तो खेर वो कुछ भी नहीं था जितना और लोग संगर्श करते हैं अपने जीवन में पर वह यह ना कि क् कुछ जो हुआ ना वो अच्छे के लिए था अगर वो सबना होता तो शायद आज इस चीज की इतनी खुशी ना होती है पापा जी का अगर मैं देखू पापा जी होते तो ये चीज और जादा अच्छे से हो जाती और जादा उस से होती पर फिर भी ये है कि उनकी दुआए थी उनके सामने ये चीज ली गई थी मकान लिया गया था उनके सामने ही मकान में काम लग गया था तो वो थे उस चीज़ से परेशान पर उनको ये संतुष्टी बाद में होगी थी कि चल मकान लिया गया और अब अपना प्रोपर हो जाएगा बलकि मेरे पापाजी ने बोला था कि बैटे देख लो जैसे अभी करना तो ठीक है अगर नहीं भी है तो अपना जाके रहन लगो अपनी च्छत होगी वो बहुत बड़ी बात है मैंने का फिर इसकी घर की कंडिशन थी नहीं वैसी कि इसमें रहा जा सके फिर मैंने का नहीं पापा जी इसमें काम लगाना पड़ेगा तो फिर भी वो यही कहते कि चलो देख लो जैसा तुमारा हिसाब बने वैसा कर लो तो उन्हे तरीके से थोड़ा सा मेरी तरफ से संतोष्ट थे तो माबाप को देखे होता ही है और खेर बस मैं वही बतारी की सारी चीजों को अगर मैं पिछे मुड़के देखती हूँ ना तो आज मुझे लगता है कि नहीं वो सब कुछ मतलब कहते हैं ना कि मुझे वो शब्द नहीं म अगरे और ये साल तो खेर चली जैसे भी निकल रहा है निकल ही रहा है ये तोहार जैसे भी जा रहे है जा रहे है पर कोशिश करेंगा कि बगवान अगले साल सब कुछ अच्छा रखे बगवान धेरो खुशिया दे सब के जीवन में कि सब अपने तोहारों को बहुत अच् है हर चीज की होते हैं दिखा हैं ना एक अलग चीज है लेकिन कही न कहीं हर चीज अंदर यह अंदर तोड देती चाहिं बार्ध तो तोड देती हैं कि ल में बार अपने स्थानों की हाँ वो जहां पे अपना सब कुछ शेयर कर सके दुख सुक जो भी है तो खेर देगे जी हाँ पे मैं लगा रही थी छट पे दिये और एक एक करके मैंने पूरी छट पे चरो तरफ दिये लगा दिये थे और वह यह बच्चों के लिए पटा खेलाई हुए सब्हultur पसके यहां पर रही है क्या कि चलते रहु हो बुझते रहते हैं जलते हैं तो खेर देखेश हैं यहां पर बच्छों ने शुरू कर दी है है करनी दवाली अपनी मनानी और इस दवाली हम लोग भी अपने घर में आ गए हैं और बस मातारानी करें सब कुछ अच्छा हो सब कुछ मंगल में हो सब कुछ शुब शुब हो तो यहां पे जी बस इसी शुब कामना के साथ अब इस वीडियो को मैं रुख कूँगी यही कैसी लगी कोमेंट करके जरूर बताईए अगर अच्छी लगती है तो प्लेज इस कुछ अच्छा ही करेंगे आज दुख है तो कल को वो सुक देंगे ही देंगे तो जी चलिए बस फिर मिलते हैं रादे रादे बाई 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 जैमातावी